Welcome to my channel. तो आज हम लोग देखेंगे एक्सरसाइज 1.2 के क्वेश्चंस को, और इसके पहले के जो वीडियोस है ना उसमें हम लोगों ने एक्सरसाइज 1.1 के क्वेश्चंस को देख लिया था। तो ये हमारे पास यहाँ पे देखिए टोटल फोर क्वेश्चंस है। वन बाय वन सारे क्वेश्चंस को हम लोग सॉल्व करेंगे। तो थोड़ा सा हम लोग यहाँ पे इंट्रोडक्शन पार्ट की बात करेंगे। यहाँ पे हम लोगों को इरेशनल नंबर के बारे में थोड़ा सा जानकारी लेना है। तो चलिए हम आ जाते हैं टॉपिक पे। यहाँ पे हमारे पास सामने ये टॉपिक आप देखिए, हमारे पास इरेशनल नंबर क्या है इसके बारे में हम लोग को थोड़ा सा यहाँ पे जानकारी लेना है। तो पहले हम लोगों ने ये देख लिया है कि रेशनल नंबर्स क्या होते हैं। रेशनल नंबर्स क्या होते हैं ये हम जानते हैं। वैसे नंबर जिसको हम लोग पी अपॉन क्यू के रूप में लिख सकते हैं आ, उसको हम लोग यहाँ पे रेशनल नंबर कहते हैं। लेकिन इरेशनल नंबर हम लोग किसको कहेंगे, तो जस्ट इसका ऑपोजिट हो जाएगा, है ना। वैसे नंबर जिसको हम यहाँ पे पी अपॉन क्यू के रूप में नहीं लिख सकते वो हमारा क्या होगा, इरेशनल नंबर होगा। तो इसका डेफिनेशन हमको यहाँ से मिलेगा। यहाँ पे देखिए लास्ट लाइन में हमारे पास बताया गया है, a number S is called irrational if it can not be written in the form of P upon Q, where P and Q are integers and Q is not equal to zero. तो बस हम लोग यहाँ पे ये स्टेटमेंट को ध्यान में रखेंगे। ओके, यही हमारा हो गया डेफिनेशन किसका, तो इरेशनल नंबर का। वैसा नंबर हमको इरेशनल कहेंगे जिसको हम यहाँ पे p upon Q के रूप में नहीं लिख पा रहे हैं, और जहाँ पे p और q दोनों हमारे क्या है ना, इंटीजर्स हैं, और q जो है सो हमारा जीरो के इक्वल नहीं है। Okay, not equal to zero. तो ये डेफिनेशन है, यानी कि जस्ट हमारा रैशनल नंबर का ही ऑपोजिट हो गया। अगर उसको p upon Q के रूप में लिख पाते हैं तो हमारा वो रैशनल कहलाता है, अगर हम नहीं लिख पा रहे हैं तो हमारा इरेशनल कहलाता है। अब यहाँ पे एग्जाम्पल्स की बात आती है तो एग्जाम्पल्स देखिए, यहाँ पे जो नंबर्स दिया गया है ना, ये हमारा इरेशनल नंबर के एग्जाम्पल है। यानी कि ये जो हमारा रूट के अंदर सिम आ, रहता है नंबर, उसको हम लोग क्या कहते हैं, इरेशनल कहते हैं। लेकिन ध्यान ये रखना है कि उसका हमको पूरा पूरा रूट ना निकले। जैसे अगर हम यहाँ पे बात करें रूट फोर की, तो रूट फोर का आप देखिएगा कि रूट फोर का हमारा रूट क्या निकल जाता है, टू निकल जाता है। तो रूट फोर का मतलब हमारे पास हुआ करता है प्लस टू, या फिर हमारा ये हुआ करता है माइनस टू, दोनों ही हुआ करता है। ठीक है, रूट फोर का मतलब हमारा दोनों ही है, माइनस टू या तो फिर प्लस टू। तो अभी ये हमारा रूट से बाहर निकल गया, तो ये जो रूट फोर है ये हमारा इरेशनल नहीं है बल्कि रैशनल हो गया। तो अभी आप यहाँ पे ध्यान रखिए कि जो जो नंबर हमारा रूट के अंदर है जिसका हमारा रूट नहीं निकल रहा है वो हमारा इरेशनल है। जैसे यहाँ से आप देखिए जितने भी नंबर हैं ये सब के सब हमारे क्या है ना, इरेशनल नंबर के एग्जाम्पल्स हैं। ओके, तो डेसिमल नंबर वाले भी, जो डेसिमल वाले नंबर होते हैं, डेसिमल वाले में भी हमारा कुछ कुछ ऐसा है जो इरेशनल कहलाता है।
आ, वैसा डेसिमल जो रिपीटिंग नहीं होता है, ओके, नॉन रिपीटिंग हो। यहाँ पे देखिए ये जो हमारा दिखाया गया एक डेसिमल नंबर, यहाँ पे जो डिजिट्स हैं डेसिमल के बाद वो रिपीट नहीं कर रहे हैं, और ना यहाँ पे सेम डिजिट आपको देखने को मिल रहा है लेकिन आपका रिपीटेशन नहीं हो रहा है, यानी कि सेम पैटर्न यहाँ पे नहीं मिल पा रहा है। तो ये हमारा Irrational Number हो गया और इसके बारे में थोड़ा सा और हम डिटेल देखेंगे आगे। चलिए अभी हमने ये देख लिया। अब यहाँ पे जो Irrational Numbers हैं इसको हम कैसे लोकेट करेंगे, कहाँ पे, नंबर लाइन पे। तो नंबर लाइन पे हमने रैशनल नंबर को लोकेट करना बहुत ही आसान है, वो देख चुके हैं। लेकिन अब यहाँ पे हमको Irrational Numbers को लोकेट करना है कहाँ पर, तो नंबर लाइन पे। और पहला यहाँ पे एग्जाम्पल हमारे पास आ जाता है, कहता है locate root two on uh on the number line. तो नंबर लाइन पे हमको यहाँ पे रूट टू को लोकेट करना है और यहाँ पे रूट थ्री को भी लोकेट करने के लिए कहा गया है और हमारा जो एक्सरसाइज है उसमें भी हमारा रूट फाइव को लोकेट करने के लिए कहा गया है। तो ये सारे नंबर को हम लोग लोकेट करने के लिए सीखेंगे। ओके, तो चलिए कैसे हम लोकेट करेंगे वो तो हम देख लेंगे। यहाँ पे थोड़ा सा हम लोग ये देख लें, उसके पहले हमारा जो क्वेश्चन नंबर वन है और क्वेश्चन नंबर टू है इसको सॉल्व कर लें। इसके बाद रूट टू और रूट थ्री और रूट फाइव इसको हम लोकेट करने के लिए सीख लेंगे। तो यहाँ पे हमारे पास जो फर्स्ट क्वेश्चन इसमें क्या कहता है, state whether the following statements are true और फॉल्स, जस्टिफाई your answers. तो हम लोग यहाँ पे बताने कि ट्रू है कि फॉल्स है। तो पहला स्टेटमेंट कहता है every irrational number is a real number. तो अभी हमको रियल नंबर का कॉन्सेप्ट यहाँ पे थोड़ा सा समझना पड़ेगा। तो आइए हम रियल नंबर के कॉन्सेप्ट को यहाँ पे समझते हैं। रियल नंबर्स को यहाँ पे टू कैटेगरीज में बांटा जाता है। पहला जो हमारा हुआ करता है ये हमारा है यहाँ पे एक तरफ रैशनल नंबर और दूसरी तरफ Irrational Number. ये हमारा रैशनल नंबर्स और ये Irrational Numbers दोनों मिल करके हमारे क्या कहलाते हैं, रियल नंबर्स कहलाते हैं। तो रियल नंबर्स हमारे दोनों आ गए, रैशनल नंबर भी आ गए और Irrational Number भी आ गए। इसका मतलब जितने भी हमारे Irrational Number हैं सब के सब हमारे रियल नंबर हैं। ओके, और जितने भी हमारे रैशनल नंबर हैं वो सब के सब क्या हमारे रियल नंबर है। तो यहाँ से हमारा ये क्लियर हो जाता है कॉन्सेप्ट। ये हमारा जो पहला क्वेश्चन है कहता है every irrational number is a real number. Yes, ये हमारा ट्रू होगा तो हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, ट्रू लिखेंगे। और इसके पीछे हम एक्सप्लेनेशन क्या देंगे, हम लोग यहाँ पे नोट करेंगे true because real numbers is made up of rational and irrational numbers. Next देखिए यहाँ पे कहता है every point on the number line is of the form root m where m is a natural number. क्या जितने भी हमारे पॉइंट्स हैं नंबर लाइन पे वो सब हमारे रूट एम के फॉर्म में होते हैं, जहाँ पे एम क्या है हमारा तो नेचुरल नंबर है। तो ये स्टेटमेंट हमारा फॉल्स हो जाएगा। अब यहाँ पे फॉल्स क्यों हो रहा है, तो आइए हम यहाँ पे समझ लेते हैं ये हमारा फॉल्स क्यों हो रहा है। तो मान के चलिए कि हमारे पास यहाँ पे एक नंबर लाइन है कुछ इस तरह से, ठीक है। अब ये नंबर लाइन है, अब यहाँ पे हमारे पास बीच में क्या है ना, ये मान लेते हैं ओरिजिन है, जीरो है, और इसके राइट साइड हमारे पास पॉजिटिव है, इधर लेफ्ट साइड हमारे पास नेगेटिव नंबर है। तो यहाँ पे पॉजिटिव नंबर है, ये हमारा कितना है, वन है, और ये हमारा कितना है, ये हमारे पास टू है, इस तरह से थ्री है, ओके। अब यहाँ पे हमारे पास माइनस में नंबर है, तो ये जो नंबर है ये सब हमारे इंटीजर्स हैं। इसके अलावे हमारे पास यहाँ पे बीच में और भी नंबर्स हैं जो यहाँ पे हम अभी नहीं दिखा रहे हैं। जैसे अगर हम यहाँ पे बात करें तो ये जो हमारा है, यहाँ पे ज़ीरो और वन के बीच में हमारे पास यहाँ पे क्या होगा, वन अपॉइंट टू होगा। और यहाँ पे वन और टू के बीच में देखें तो हमारे पास एक पॉइंट है, ये हमारा क्या होगा, थ्री अपॉइंट टू होगा। तो इस तरह से और भी नंबर्स आपको यहाँ पे मिलेंगी, ठीक है, आ, जो कि यहाँ पे हम नहीं देख रहे हैं। तो यहाँ पे जितने भी पॉइंट्स हैं वो एक स्पेसिफिक नंबर को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो अभी हमारे पास क्या कहा गया था ना कि root m, root m, m क्या है हमारा एक तो नेचुरल नंबर है। एम यहाँ पे किसकी बात की गई, नेचुरल नंबर की बात की गई। आ, तो एम हमारा क्या है, नेचुरल नंबर है। तो अगर हम एम यहाँ पे कोई नेचुरल नंबर रखते हैं तो उसका हमारा रूट क्या होगा, जैसे मान लीजिए कि हम यहाँ पे रख देते हैं, आ, रखते हैं हम वन, तो अगर हम वन यहाँ पे रखेंगे तो वन हमारा एक नेचुरल नंबर है, तो वन का हमारा रूट क्या होगा, वन ही होगा। तो ये हमारा कौन सा पॉइंट को दिखा रहा है, इस पॉइंट को दिखा रहा है, ओके। ये हमारा इस पॉइंट को रिप्रेजेंट कर रहा है यहाँ पर, ठीक है। लेकिन अगर हम यहाँ पे मान लीजिए कि दूसरा नेचुरल नंबर लेते हैं, जैसे कि हम यहाँ पे टू लेते हैं, तो अगर हम टू लेते हैं तो हमारे पास क्या आ जाता है, हमारे पास आ जाता है वन पॉइंट फोर वन फोर इस तरह से आएगा, ठीक है। तो वन पॉइंट फोर यानी कि ये जस्ट हमारा हाफ के आसपास आ रहा है। तो अभी आप देखिए ये हमारा कहाँ पे जा रहा है, यानी कि इस जगह पे जाएगा, इस जगह पे आ जाएगा, अप्रॉक्स हमारा यहाँ पर आएगा, ओके। अब इस तरह से हम और भी नेचुरल नंबर को ले सकते हैं, जैसे हम यहाँ पे चाहें तो थ्री ले सकते हैं। मान लीजिए कि हम यहाँ पे रूट थ्री ले लिए, तो रूट थ्री ले लिए तो इसका हमको वैल्यू क्या मिल गया, वन पॉइंट सेवन थ्री मिल रहा है, ठीक है, वन पॉइंट सेवन थ्री मिल रहा है। तो अब देखिए अभी वन पॉइंट सेवन थ्री हमारा कहाँ पर आएगा, ये हमारा जो नंबर आप देख रहे हैं, ये जो नंबर है ये हमारा कितना है, ये हमारा वन पॉइंट फाइव है, ठीक है, वन पॉइंट फाइव है। तो वन पॉइंट फाइव है, अब इसके आगे यानी वन पॉइंट सेवन थ्री है तो हमारा निश्चित तौर पे इधर आएगा, ठीक है, यहाँ पर आएगा वन पॉइंट सेवन थ्री, इस तरह से अप्रॉक्स में ले रहा हूँ, वन पॉइंट सेवन थ्री आ रहा है। तो आप यहाँ पे ध्यान दीजिए, हमारे पास रूट टू ये जो हमारा है, आ, ये जो हमारा रूट टू है, इससे हमको कौन सा पॉइंट दिखा, यहाँ पे ये वाला पॉइंट दिखा।
और रूट थ्री है, इससे हमारा कौन सा पॉइंट रिप्रेजेंट हुआ, हमारा ये वाला पॉइंट रिप्रेजेंट हुआ। लेकिन इसके बीच में भी तो हमारे पॉइंट्स यहाँ पे बच गए, इसके बीच में भी तो हमारे पास यहाँ पे पॉइंट बच गया, कौन सा, ये जो हमारे पास बच गया 1.5, ठीक है, 1.5 जो आया, 1.5 जो आया, इसको तो हम रिप्रेजेंट नहीं कर पा रहे हैं कोई नेचुरल नंबर का रूट से, है ना। यहाँ पे अगर हम 2 लिए हैं नेचुरल नंबर तो हमारा 1.4 आ रहा है, लेकिन जब हम नेचुरल नंबर 3 लिए हैं तो हमारे पास क्या आ रहा है, 1.73 आ रहा है। तो 2 यहाँ पे इसके बीच में भी हमारे पास पॉइंट है, है ना। जैसे कि हमने यहाँ पे आपको बताया कि ये जो हमारा है 1.5, ये तो इन दोनों के बीच में आ गया, ओके, 1.4 और 1.73 इसके बीच में हमारा 1.5 आ गया। तो आप देखिए 1.5 जो है ना, ये किसी भी नेचुरल नंबर का स्क्वायर रूट नहीं हो पा रहा है। ये जो हमारा है 1.5, ठीक है, ये हमारा छोटा हो जाता है, किससे छोटा जाता है, रूट थ्री के जो वैल्यू है उससे छोटा हो जाता है। और ये जो हमारा 1.5 है ये हमारा बड़ा हो जाता है, किससे, रूट टू का जो वैल्यू है इससे हमारा बड़ा हो जाता है। रूट टू का वैल्यू कितना हुआ, रूट टू से हम किसको रिप्रेजेंट कर पा रहे हैं, रूट टू से हम एक पॉइंट को ही रिप्रेजेंट कर पाएंगे, और वो हमारा पॉइंट कौन सा होगा, वो हमारा पॉइंट होगा नंबर लाइन पे 1.414, ठीक है, ये उसका वैल्यू होता है, आप देखेंगे 1.414, ठीक है, इस तरह से चलता रहेगा, इसका फिक्स वैल्यू नहीं आएगा। अब यहाँ पे जो हमारा रूट थ्री है उससे हम किस पॉइंट को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, रूट थ्री से हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं 1.73 को, ओके। तो ये दो पॉइंट को हम रिप्रेजेंट कर पा रहे हैं यहाँ पे रूट टू से और रूट थ्री से, ये दोनों पॉइंट को रिप्रेजेंट किए, लेकिन इसके बीच में भी तो हमारे पास एक पॉइंट आ जाता है। इस तरह से अनेक पॉइंट्स हैं, है ना, अनगिनत पॉइंट्स हैं। ये जो दोनों नंबर है, ये जो दोनों पॉइंट्स हैं, इसके बीच में हमारे पास बहुत सारे पॉइंट्स हैं, लेकिन उसको तो हम यहाँ पे नेचुरल नंबर से रिप्रेजेंट नहीं कर पा रहे हैं। तो इसलिए यहाँ पे ये जो स्टेटमेंट है ये हमारा फॉल्स हो रहा है कि जितने भी पॉइंट हमारे हैं नंबर लाइन पे उसको हम रूट एम के रूप में रिप्रेजेंट कर सकते हैं, जहां एम हमारा क्या है ना, नेचुरल नंबर है। तो इसलिए हमारा क्या हो गया ना, फॉल्स हो गया। तो चलिए ये हमने समझ लिया। अब नेक्स्ट हमारे पास यहाँ पे थर्ड नंबर है, उसको हम देख लेते हैं। थर्ड नंबर पे यहाँ पे कहता है every real number is an irrational number. जितने भी रियल नंबर हैं क्या वो हमारे इरेशनल नंबर है? नहीं, ये तो फॉल्स होगा, क्योंकि सारे रियल नंबर्स तो हमारे इरेशनल नंबर नहीं होते हैं, क्योंकि रियल इरेशनल नंबर और रेशनल नंबर मिलके हमारा रियल नंबर बना करता है। ओके, यहाँ पे हम लोग जानते हैं कि रियल नंबर्स जो होते हैं उसमें दोनों तरह के नंबर आते हैं, रेशनल नंबर्स भी आते हैं और इरेशनल नंबर भी आते हैं।
तो जितने भी रियल नंबर हैं, वो जितने भी रियल नंबर हैं सब के सब हमारे तो इरेशनल नहीं है। ओके, यहाँ पे यही कहा गया, आप ध्यान दीजिए, कहा गया है every real number is an irrational number. नहीं, ये कैसे हो सकता है? फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर हम रियल नंबर की बात करें तो रियल नंबर में हम यहाँ पे क्या ले सकते हैं? हम यहाँ पे रियल नंबर में टू ले सकते हैं, टू हमारा एक रियल नंबर है, ठीक है। रियल नंबर में हम यहाँ पे जीरो ले सकते हैं, रियल नंबर में हम यहाँ पे वन ले सकते हैं, रियल नंबर में हम बहुत सारे नंबर को ले सकते हैं। तो ये सब के सब तो हमारे इरेशनल नंबर नहीं है। इरेशनल नंबर हमारे कौन से होते हैं? रूट वाले नंबर, जैसे कि root two, root three, root five, ये सब हमारे इरेशनल है। ओके, अब ये तो हमारे रियल नंबर हैं, जो हमारे रूट वाले नंबर हैं ये हमारे इरेशनल है और ये हमारे रियल नंबर है, ठीक है। तो सारे के सारे रियल नंबर हमारे इरेशनल नहीं होते हैं। जैसे रेशनल में हमारा क्या क्या आता है, यहाँ पे जीरो आएगा, वन आएगा, टू आएगा, थ्री आएगा, इस तरह से सारे नंबर जो हमारे हैं ये रेशनल नंबर हैं। अब ये जो रेशनल है तो ये रेशनल नहीं हो सकते। ओके, अब जो रेस हमारे पास जो रेशनल नंबर है ये हमारा रियल नंबर भी हुआ करता है। तो सारे के सारे रियल नंबर हमारे इरेशनल नंबर नहीं है।
सेकंड नंबर क्वेश्चन को आप ध्यान से देखिए क्या कहा गया है। क्वेश्चन नंबर सेकंड पे कहता है are the square roots of all positive integers irrational. जितने भी हमारे स्क्वायर रूट होते हैं पॉजिटिव नंबर्स के, के सब के सब हमारे इरेशनल हैं? नहीं, ये स्टेटमेंट हमारा फॉल्स हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि जितने भी हमारे यहाँ पे पॉजिटिव नंबर हैं, पॉजिटिव इंटीजर है, उसका जो स्क्वायर रूट होता है वो हमारा इरेशनल नहीं होता है, हर केस में नहीं होता है। क्योंकि अगर हम यहाँ पे जब बात करते हैं रूट अगर हम लेते हैं यहाँ पे फोर का, तो फोर हमारा एक पॉजिटिव नंबर है, इसका हम स्क्वायर रूट लेते हैं तो क्या आता है टू, या फिर ये हमारा प्लस हमारा यहाँ पे माइनस टू भी हो सकता है, ठीक है। तो ये जो दोनों हैं ये हमारे क्या है ना रेशनल नंबर है, इरेशनल नंबर तो नहीं है, तो इसलिए स्टेटमेंट हमारा फॉल्स हो जाएगा। नेक्स्ट कहता है if not give an example of the square root of a number that is a rational number. तो चलिए हम यहाँ पे एग्जाम्पल दे देते हैं। एग्जाम्पल के लिए हम लोग यहाँ पे ले लेते हैं रूट फोर, ठीक है। तो जब रूट फोर का हम एग्जाम्पल लेते हैं तो फोर का हमारा रूट कितना हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा रूट, ये हमारा टू होता है, हम लोग जानते हैं। ओके, तो टू जो है ये हमारा क्या है, एक रैशनल नंबर है। तो हमने यहाँ पे नोट कर लिया root under four is equal to two is a rational number. तो ये हमारा एग्जाम्पल हो गया। यहाँ पे कुछ और भी एग्जाम्पल आप दे सकते हैं। अब हमारे पास क्वेश्चन नंबर थर्ड आता है। यहाँ पे हम लोग को दिखाना है रूट फाइव को कहाँ पे, तो नंबर लाइन पे। और चलिए इसको भी देखेंगे। और इससे पहले हमारे पास यहाँ पे एग्जाम्पल्स हैं। एग्जाम्पल हमारे पास फोर है और एग्जाम्पल हमारे पास थ्री है। तो एग्जाम्पल थ्री को भी हम लोग देख लेंगे और एग्जाम्पल फोर को भी हम लोग देख लेते हैं।
तो यहाँ पे देखिए हम लोगों को रूट टू को लोकेट करना है कहाँ पर, नंबर लाइन पे। तो बहुत ही आसानी से इसको हम लोकेट कर सकते हैं। तो रूट टू को लोकेट करने के लिए हम लोग करेंगे क्या, हम लोग यहाँ पे एक नंबर लाइन ड्रॉ करेंगे। तो नंबर लाइन को ड्रॉ करने के लिए हम स्केल यूज करेंगे। ये देखिए हम स्केल के हेल्प से यहाँ पे एक नंबर लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। ये हमारे पास नंबर लाइन बन गया। अब हमको क्या करना है, यहाँ पे एरो साइन लेना है, कहीं भी हमको ओरिजिन लेना है। मान लीजिए कि ओरिजिन हम यहाँ पे लेते हैं, इसका नाम यहाँ पे हम लोग जीरो ले लिए, ठीक है, ओरिजिन हमारा हो गया। अब इक्वल डिस्टेंस पे हमको यहाँ पे मार्क कर लेने हैं। तो मान लीजिए कि ये डिस्टेंस हमारा है, आपका कुछ भी हो सकता है, ये ज़रूरी नहीं कि फिक्स हो, ये आपके अकॉर्डिंग कुछ भी हो सकता है, छोटा बड़ा हो सकता है। तो हम यहाँ पे इस लेंथ का यहाँ पे मार्क कर लिए, दोनों तरफ हमने मार्क कर दिया। ओके, तो अभी ये हमारे पास ये फर्स्ट यूनिट हो गया, तो हम यहाँ पे वन लिख देते हैं। ये हमारा दूसरा यूनिट हो गया, हम यहाँ पे टू लिख लेते हैं। इधर हमारा माइनस हुआ करता है, हम लोग जानते हैं। अब हमको करना क्या है यहाँ पे, तो हमको दिखाना है रूट टू। हमको क्या दिखाना है, रूट टू दिखाना है, ठीक है। तो रूट टू को हम कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ये देखिए, इसको हम लिख सकते हैं यहाँ पे वन प्लस वन, और ये जो वन प्लस वन है इसको हम फिर से यहाँ पे लिख सकते हैं वन का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर, ठीक है। अब ऐसा हम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे हम लोग एक ट्रायंगल ड्रॉ करेंगे, right angle triangle. Right angle triangle में होता क्या है, तो आप देखिए यहाँ पे थ्री साइड्स हुआ करते हैं। तो जो दो साइड्स होते हैं इसके बीच का यहाँ पे एंगल होता है 90 डिग्री, तो ये हमारा कहलाता है राइट एंगल ट्रायंगल। और ये जो सबसे जो लॉन्गेस्ट साइड होता है उसको हम कहते हैं हाइपोटेनियस। ओके, तो ये जो हमारे पास हाइपोटेनियस हुआ करता है, इसको मान लीजिए कि हम यहाँ पे एच से दिखाएं और ये परपेंडिकुलर को हम पी से दिखाएं, ये बेस को हम यहाँ पे बी से दिखाएं। तो हमारे पास फॉर्मूला क्या हुआ करता है, H is equal to root under P square plus B square. तो यहाँ पे हमारा जो वन है ये हमारा पी की तरह काम कर रहा है, ये भी वन हमारा बी की तरह काम कर रहा है, और ये जो रूट टू है ये हमारा एच की तरह काम करेगा। तो चलिए अभी हम क्या करते हैं ना, यहाँ पर एक ट्रायंगल ले लेते हैं, राइट एंगल ट्रायंगल, जिसमें बी हमारा वन होगा और पी हमारा वन होगा, ठीक है। तो वन और वन का स्क्वायर करके हमारे पास ये आ जाएगा। तो इसके लिए हमको यहाँ पे 90 डिग्री ड्रॉ करना पड़ेगा। तो चलिए हम 90 डिग्री कैसे ड्रॉ करेंगे, तो बहुत ही आसानी से हम कर सकते हैं। देखिए हम लोग को यहाँ पे एक आर्क कट करना पड़ेगा। अब आर्क कट करना भी बिल्कुल ईजी है। इस तरह से आप यहाँ पे आर्क को कट कर लेंगे। अब इसके बाद आप पहला जो कट करेंगे ये आपका 60 होगा, ये जो दूसरा कट करेंगे ये आपका कितना होगा, 120 होगा। इस तरह से आगे आप ऊपर की ओर कट करेंगे और फिर से आपको यहाँ पे कट करना है। ये 90 डिग्री आपका हो जा रहा है। इसको आप मिला दीजिए तो अभी आपका क्या हो गया ना, ये 90 डिग्री बन गया है। यहाँ पे आप एरो साइन ले लेंगे, यहाँ पे आपका 90 डिग्री हो गया। ये आपका कितना है, तो वन यूनिट है। यहाँ से यहाँ तक की जो लंबाई वो कितनी है, वन यूनिट है। यहाँ भी आपको वन यूनिट लेना पड़ेगा। तो अभी आप जो लेंथ का आप यहाँ पे लिए थे उसी लेंथ को आपको लेना है। मान लीजिए कि ये लेंथ हमारा था, तो यही लेंथ का हम यहाँ पे कट कर लेंगे इधर से। तो ये हमारा कहाँ पे कट आ गया, यहाँ पे हमारा कट आ गया। इसको हम यहाँ पे मिला देंगे तो हमारे पास जो ये लाइन बन रहा है ना, ये हमारा कितना हो जाएगा, रूट टू हो जाएगा। ये हमारा एक राइट ट्रायंगल हो गया कुछ इस तरह से, और यहाँ पे बेस हमारा वन हो गया, परपेंडिकुलर हमारा वन हो गया, तो हाइपोटेनस हमारा कितना हो गया, रूट टू। ये यहाँ पे आप देख लीजिए, हमने यहाँ पे तोड़ के दिखाया है इसको। तो अभी हम क्या करेंगे ना, ये जो हमारा है इसको इसी लेंथ का हमको यहाँ पे लेना है आ, नंबर लाइन पे। तो आप इसको मेजर कर लीजिए, ये कितना हो रहा है, ये आपका लंबाई हो रहा है। इसको आप यहाँ से आप नीचे की ओर ले लीजिए डॉटेड लाइन से, और यहाँ पे आप मार्क कर लीजिए। तो ये जो हमारा पॉइंट बन गया ना, ये पॉइंट हमारा क्या हो गया, ये हमारा हो जाता है रूट टू का, ठीक है, रूट टू का हो गया। इसका नाम आप कुछ दे सकते हैं, जैसे मान लीजिए पी नाम दे दिए, तो पी जो पॉइंट हो गया वो क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, रूट टू को रिप्रेजेंट कर रहा है। अब यहाँ पे हमारे पास एग्जाम्पल हमारा एग्जाम्पल हमारा क्या है ना, एग्जाम्पल फोर भी है। तो एग्जाम्पल जो फोर है वो भी हमारा एग्जाम्पल थ्री के जैसा ही बनेगा। हमको यहाँ तक तो काम करना ही पड़ेगा, ठीक है, यहाँ तक तो हमको काम करना ही पड़ेगा। रूट टू तो पहले बनाना पड़ेगा रूट थ्री बनाने के लिए। तो जब रूट टू हमारा बन गया, अब रूट थ्री कैसे बनाएंगे, तो रूट थ्री हम बनाने के लिए क्या करेंगे ना, यहाँ पे फिर हम 90 डिग्री कंस्ट्रक्ट करेंगे। ये जो आप देख रहे हैं यहाँ पे कितना बनाना है, 90 डिग्री। तो आइए हम यहाँ पे फिर से क्या करते हैं ना, तो अभी रूट टू तो हम पहले बना लिए, अब हमको आगे यहाँ पे स्टेप आगे लेना पड़ेगा, फिर से हमको यहाँ पे एक स्टेप आगे लेना है। तो चलिए ये भी हम कर लें, हम यहाँ पे 90 डिग्री बनाएंगे। इसके लिए हम यहाँ पे टू टाइम्स इसको कट के कुछ इस तरह से, ये देखिए यहाँ से हम कट करेंगे, ओके। तो ये हमारा कितना होगा, ये 90 डिग्री बन जाएगा। इसको अगर हम मिला देते हैं यहाँ से, ये देखिए हमने मिला दिया, ठीक है। तो ये तो हमारा 90 डिग्री यहाँ पे बन गया। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे ना, ये जो हमारा वन यूनिट है, यहाँ पे हम वन यूनिट को क्या करते हैं, कट कर लेते हैं। तो चलिए देखिए हम यहाँ पे इसको मेजर कर लेते हैं, हमारा ये कितना लेंथ है, ये जो लेंथ हमारा है वन यूनिट, ठीक है। इसको हम यहाँ पे मेजर कर लिए, यहाँ पे हम कट कर लेंगे। तो ये हमारा यहाँ पे कट हो रहा है, इसको हम इससे मिला देते हैं। तो यहाँ से जब हम मिला देंगे तो ये हमारा कितना रिप्रेजेंट करेगा, ये हमारा रूट थ्री को रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है। रूट थ्री को रिप्रेजेंट किया हुआ है। अब इसको हम नीचे यहाँ पे ले लेंगे, जितना लेंथ का हमारा है उतना ही लेंथ हमको यहाँ पे नंबर लाइन पे लेना पड़ेगा। तो ये देखिए हमारा है, इसको हम नीचे यहाँ पे कुछ इस तरह से मिला देते हैं। तो ये जो हमारा पॉइंट बन गया, इसको हम नाम देते हैं Q, और जो Q है ये हमारा कितना है, रूट थ्री है, ठीक है। तो आप यहाँ पे देखिए रूट थ्री बनाने के लिए हमको रूट टू पहले बनाना पड़ेगा, तब जा कर के हमारा रूट थ्री बनेगा। अब रूट थ्री को हम यहाँ पे तोड़े कैसे हैं, तो देखिए रूट थ्री जो हमारा है इसको हम यहाँ पे तोड़ सकते हैं टू प्लस वन, ठीक है। तो टू को हम यहाँ पे क्या लिखेंगे, टू को हम लिखेंगे रूट टू का होल स्क्वायर और वन को हम लिखेंगे वन का होल स्क्वायर, ठीक है। तो अभी ये हमारा पी, ये हमारा बी के तरह काम कर रहा है, ये जो हमारा यहाँ पे पी और बी है और ये हमारा पी की तरह काम कर रहा है, तो हमारा ये एच हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए ये हमारा कितना है ना, रूट टू है और ये हमारा वन है, ठीक है। ये हमारा रूट टू है, ये हमारा वन है, तो रूट टू और ये वन, तब जाके हाइपोटेन्यूज हमारा कितना हो गया, रूट थ्री हो गया। तो इस तरह से हमारा एग्जाम्पल थ्री और एग्जाम्पल फोर भी बन गया। अब यहाँ पे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर को सॉल्व करेंगे जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर थर्ड है। तो चलिए उसको भी हम देख लेंगे और फोर को भी सॉल्व करेंगे। तो हम लोगों को यहाँ पे क्या करना है अभी, रूट फाइव को रिप्रेजेंट करना है नंबर लाइन पे। तो बहुत ही सिंपल वे में हम लोग कर सकते हैं। हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले यहाँ तो एक लाइन ड्रॉ करेंगे। तो चलिए यहाँ पे हम एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं कुछ इस तरह से। ये देखिए मैंने यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर लिया। अब यहाँ पे हम लोग एरो मार्क ले लेते हैं दोनों तरफ। अब बीच में हम लोग क्या करते हैं ना, एक अपने अनुसार आप देख लीजिए कि कहीं भी आप ओरिजिन ले लीजिए। मान लीजिए कि हम लोग ओरिजिन यहाँ पर लेते हैं, ठीक है, यहाँ पे कहीं भी आप ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसको हम मार्क यहाँ पे कर लेते हैं ओ, ठीक है, वो मार्क कर लिए। चलिए अब देखिए इधर हमारा लेफ्ट साइड होगा ये नेगेटिव नंबर होगा, इधर हमारा पॉजिटिव नंबर होगा, राइट। तो हमको रूट फाइव दिखाना है, हम लोग को क्या दिखाना है ना, रूट फाइव दिखाना है। तो रूट फाइव तो हमारा यहाँ पे प्लस है ना, ठीक है, तो हमारा राइट साइड होगा। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे इक्वल डिस्टेंस को हम ले लेंगे। तो ये डिस्टेंस हम कैसे ले सकते हैं, हम अपने यहाँ पे यूज करेंगे, ये हमारा है कंपास, इसका हम यूज कर लेते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ से हम अपने अकॉर्डिंग आपको जो लगता है छोटा बड़ा आप कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आ, आप यहाँ पे एक डिस्टेंस को मेजर कर लीजिए। जैसे मान लीजिए कि हम यहाँ पे ये पहला ले लिए, हम यहाँ पे ये दूसरा कट ले लिए, ठीक है। इस तरह से और भी आप कट यहाँ पे आगे भी ले सकते हैं। इधर आप लेफ्ट साइड भी कट लगा सकते हैं कुछ इस तरह से, ओके। तो अभी देखिए इसका हम नाम यहाँ पे क्या रखेंगे, ये हमारा नाम यहाँ पे वन आ जाएगा, ये हमारा टू हो गया, इधर हमारा माइनस वन हो जाएगा, राइट। अब देखिए हमको क्या करना पड़ेगा, आ, ये जो हमारा रूट फाइव है यहाँ पर रूट फाइव को हम कैसे तोड़ेंगे, रूट फाइव को हम तोड़ सकते हैं यहाँ पर। ये देखिए इसको हम लेंगे यहाँ पे फोर प्लस वन लेंगे, तो अभी फोर को हम फिर यहाँ पे तोड़ेंगे, टू का स्क्वायर तोड़ेंगे और वन है इसका भी हम स्क्वायर यहाँ पे कर लेंगे, राइट। ये देख लिए। तो इसका मतलब ये हो रहा है कि ये जो हमारा रूट फाइव है ये हमारा टू पार्ट में यहाँ पे स्प्लिट हो गया है, टू का स्क्वायर प्लस वन का स्क्वायर। तो यहाँ पर जो हमारा कॉन्सेप्ट होगा वो कॉन्सेप्ट क्या होगा ना, एक राइट एंगल ट्रायंगल का कॉन्सेप्ट होगा। राइट एंगल ट्रायंगल में आपको पता है ना कि यहाँ पे हमारा एक ट्रायंगल हुआ करता है जिसमें से हमारा एक एंगल होता है 90 डिग्री, ठीक है। ये मान लीजिए हमारा 90 डिग्री है, ओके। तो इस कंडीशन में इसको हम बेस मान लेते हैं, ये हमारा परपेंडिकुलर होता है और यहाँ पे हमारा हाइट हुआ करता है, ठीक है। कुछ ये हमारा हाइपोटेनियस हुआ करता है, ठीक है, ये हाइपोटेनियस हुआ करता है। तो अभी यहाँ पे हमारे पास पाइथागोरस थ्योरम लगेगा। पाइथागोरस थ्योरम कहता है हाइपोटेनियस का स्क्वायर जो होगा वो परपेंडिकुलर का स्क्वायर में हम लोग बेस का स्क्वायर को क्या करते हैं ना, ऐड कर देते हैं। तो ये हमारा फॉर्मूला यहाँ पे जिसको हम पाइथागोरस थ्योरम कहते हैं। तो अभी अगर ये हमारा टू यूनिट हो जाता है, अगर बेस हमारा टू यूनिट हो जाए और परपेंडिकुलर हमारा कितना हो जाए, वन यूनिट हो जाए, तब उस केस में हमारा ये जो है हाइपोटेनियस ये कितना हो जाएगा, root two, root under five हो जाएगा। ये कैसे हो रहा है, तो अभी देखिए ये हमारा हाइपोटेनियस है ना, तो हाइपोटेनियस है, ये जो स्क्वायर आप देख रहे हैं इसको हम राइट साइड ले जाएंगे, तो राइट साइड ले जाएंगे तो हमारा ये यहाँ पे रूट बन जाएगा, that is P square plus B square हो जाएगा। तो ये हमारा हाइपोटेनियस क्या हो जाएगा, root under P square plus B square. तो पी हमारा परपेंडिकुलर और बी हमारा बेस हुआ। तो यहाँ पर भी हम क्या करेंगे, एक ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट करेंगे जो कि हमारा राइट एंगल ट्रायंगल होगा। तो हमारा बेस कितना होगा यहाँ पे, टू होगा और परपेंडिकुलर कितना होगा, वन होगा। तो यहाँ तो हमने ये टू यूनिट यहाँ पे ले लिया है। तो अभी हम टू पे क्या करेंगे ना, नाइन्टी डिग्री बना लेते हैं और इसके बाद यहाँ पे जो हमारा लाइन आएगा उस पे हम वन यूनिट को कट कर लेंगे। हम लोग इसके लिए फिर से यहाँ पे लेंगे कंपास, ये हमारा है कंपास, ठीक है। अभी हमको क्या करना है, यहाँ पे कट करना है। तो चलिए ये कुछ भी लेंथ का आप ले सकते हैं, छोटा बड़ा आपके अकॉर्डिंग है। तो ये कुछ भी लेंथ का हो सकता है। चलिए हम यहाँ पे इस लेंथ का ले लेते हैं, थोड़ा सा हम बड़ा ही ले लें, ओके, कोई दिक्कत नहीं, हम इतना बड़ा ले लेते हैं कि कट करने में हमको आसानी होगा। ये देखिए हम ले लिए, ठीक है। हमको 90 डिग्री कंस्ट्रक्ट करना है तो यहाँ पे हमको एक आर्क कट करना पड़ेगा कुछ इस तरह से, ओके। अभी इस आर्क को थोड़ा और बड़ा करना पड़ेगा यहाँ पर, ये देखिए हो गया। अभी यहाँ से हमको कट करना है, यहाँ से, ठीक है। ये अब ये हमारा इस, इस तरह से, और फिर हमको एक बार और ऊपर की ओर कट करना पड़ेगा। यहाँ पे रखेंगे, ये हमारा इधर कट होगा। तो ये पहला जो कट हुआ कितना हुआ, सिक्सटी का हुआ। ये जो हमारा दूसरा कट हुआ कितना हुआ, वन ट्वेंटी। अब यहाँ पे वन ट्वेंटी से भी हमको कट लगाना है, ओके, इस तरह से, और यहाँ पे सिक्सटी से हमको कट लगाना है, ये देखिए। तो हमारा कहाँ पे कट आ रहा है, यहाँ पर आ रहा है। तो अभी ना इसको हम इस पॉइंट से पास होता हुआ एक लाइन यहाँ पे ड्रॉ कर लेते हैं कुछ इस तरह से। तो ये हमारा कितना एंगल बन गया यहाँ पे, नाइन्टी डिग्री बन गया। तो अभी हमारे पास यहाँ पे पहुँच गया। यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, एरो मार्क कर लेते हैं। अब देखिएगा हमारा ये तो नाइन्टी डिग्री बन गया, हमारा ट्रायंगल कैसे बनेगा। तो यहाँ पे हमने टू यूनिट्स लिया हुआ है। अब इसको हम मेजर कर लेते हैं कि कितना लेंथ का हमारा ये है। ये देखिए हम यहाँ पे मेजर कर लिए, ये हमारा लेंथ, ये हमारे पास टू यूनिट्स है। तो अभी हम यहाँ पे वन यूनिट को कट करेंगे इधर। तो ये जो हमारा पॉइंट आ रहा है ना, इसको हम यहाँ पे मिला देंगे ओ से, यानी कि ओरिजिन से, ओके, इस तरह से मिला देते हैं। तो ये हमारे पास एक ट्रायंगल यहाँ बन के तैयार हो गया। देखिए इसका नाम यहाँ पे हम ए रख लेते हैं, ठीक है, ए नाम रख लिए। इसका नाम यहाँ पे हम बी रख लेते हैं, ओके।
तो अभी ये हमारे पास टू यूनिट्स है, ये हमारे पास वन यूनिट है, तो ये हमारा हाइपोटेनस कितना हो जाएगा, ये हमारा हो जाएगा रूट फाइव। ये हमारा वन यूनिट है, ये हमारे पास कितना यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक हमारे पास है टू यूनिट्स, ठीक है, टू यूनिट्स है। ओके, तो ये आप समझ गए टू यूनिट्स और ये हमारा वन यूनिट, तो ये हम हाइपोटेनस कितना हो गया, रूट फाइव हो गया। आ, ये देखिए कुछ यहाँ से हमारे पास। अब हमको क्या करना पड़ेगा ना, इतना ही लेंथ हमको यहाँ पे लेना पड़ेगा नंबर लाइन पे, तो इतना ही लेंथ हम यहाँ पे लेंगे, वो कैसे लेंगे, तो इसके लिए हम यहाँ पे फिर से ये हम ले लेते हैं, ये हमारा कंपास, यहाँ से इसको हम मेजर कर लेंगे कि कितना लेंथ का ये है, थोड़ा इसको फैला लें। तो अभी आप देखिए ये हमारा हो रहा है, थोड़ा सा कम हो रहा है, थोड़ा और बढ़ाना पड़ेगा हल्का सा, ठीक है। इस तरह से आप यहाँ पे बढ़ा लेंगे, आपका देखिए इक्वल हो गया। तो अभी आपको यहाँ से नीचे ले लेना है कुछ इस तरह से, यहाँ पे डॉटेड लाइन से हमने लिया है। अब ये जो हमारा पॉइंट आ रहा है ना, ये पॉइंट, ये जो लेंथ है इसके इक्वल है, ठीक है। ये जो ओ बी है उसी के इक्वल हमारा ये है, इसका नाम हम यहाँ पे सी रख लेते हैं। मान लीजिए कि हम यहाँ पे क्या रख लिए, सी रख लिए। तो अभी जो हमारा सी जो पॉइंट है, ये हमारा पॉइंट कितना हो जाएगा, ये जो यहाँ से यहाँ तक की जो लंबाई होगी वो कितना हो जाएगी, रूट फाइव हो जाएगी। ओके, तो रूट फाइव को हम कुछ इस तरह से यहाँ पे दिखाएंगे नंबर लाइन पे। क्वेश्चन नंबर फोर में हम लोगों को क्या करना है, तो यहाँ पे हम लोगों को कंस्ट्रक्ट करना है स्क्वायर रूट स्पाइरल, ठीक है। तो बहुत ही आसानी से हम लोग कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं। तो फिर से हम लोग को क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ करना पड़ेगा। तो चलिए हम ले लेते हैं स्केल, और स्केल के हेल्प से हम यहाँ पे एक लाइन ड्रॉ कर लेते हैं कुछ इस तरह से। ये लेंथ हमारा कुछ भी होगा, इसमें कोई ज़रूरी नहीं है कि आपका एक कोई लेंथ स्पेसिफिक लेंथ का नहीं होगा। चलिए ये हम ले लिए, अभी हम लेंथ ले लिए। अभी क्या करना है ना, कहीं पे आपको एक बीच का पॉइंट लेना है ओरिजिन के रूप में। तो मान लेते हैं कि आप यहाँ पे ले लिए ओरिजिन, ठीक है, यहाँ पे आप ले लिए ओरिजिन। ओके, तो इसका नाम यहाँ पे क्या रख लिए आप, ओ नाम रख लिए। आप नाम यहाँ पे कुछ भी रख सकते हैं। अब आपको करना क्या है ना, यहाँ पे इक्वल डिस्टेंसेस पे कट मार्क करने हैं। तो चलिए हम यहाँ पे एक लेंथ लेते हैं, ये आपका कुछ भी हो सकता है, छोटा बड़ा, ठीक है। मैं इस लेंथ का यहाँ पे ले लेता हूँ, ये कोई फिक्स लेंथ नहीं है। यहाँ पे कट लगाए, इस तरह से हम यहाँ पे और भी कट लगा सकते हैं। ओके, इधर भी आप लेफ्ट साइड भी आप कट लगा सकते हैं। तो चलिए अब हम क्या करेंगे ना, इसका नाम देते हैं यहाँ पे, आ, इसका नाम देते हैं पी वन, पी वन नाम दे दिए। और हमको यहाँ पे बनाना पड़ेगा 90 डिग्री। तो 90 डिग्री बनाना भी आसान ही है। आप देखिए हम लोग यहाँ पे कट कर ले कुछ इस तरह से, ये हम यहाँ पे 90 डिग्री बनाएंगे तो इस तरह से हम यहाँ पे कट मार्क कर लेते हैं।
ये देखिए हमारा एक आर्क कट हो चुका है। ये फर्स्ट कट हुआ तो 60 डिग्री, ये सेकंड कट हुआ तो वन एट्टी, वन ट्वेंटी, इधर ऊपर की ओर कट किए, फिर हमको यहाँ से कट लगाना है, तो ये हमारा कितना हो गया, 90 हो गया। 90 हो गया, इसको हम मिला देते हैं तो हमारा यहाँ पे 90 डिग्री मिल जाएगा। चलिए ये हमको 90 डिग्री का मिल गया यहाँ पर, ओके, इस तरह से, ठीक है, 90 डिग्री हमको मिल गया। यहाँ पे हम एरो साइन ले लेते हैं। अब देखिएगा हमारा ये जो लेंथ था, ये जो हमने फर्स्ट यहाँ पे लेंथ लिया था ये कितना है, इसको हम मेजर कर लेंगे। तो ये हमारा लेंथ यहाँ पर कुछ इस तरह का है, इतना लेंथ हमारा है, ठीक है। तो जो लेंथ हमारा है उसी लेंथ का हमको यहाँ पे एक कट मार्क करना पड़ेगा। इस देखिए कट मार्क कर लिए, तो ये जो हमारा लेंथ हो गया इसका नाम हम कुछ और दे सकते हैं। सपोज कीजिए कि इसका नाम हम यहाँ पे दे दिए पी टू, क्या नाम दे दिए, पी टू, ठीक है। तो हम पी टू को यहाँ पे ओ से मिला लेते हैं, यहाँ से ओ से मिला लिए। तो अभी देखिए ये जो हमारा लाइन यहाँ पे आ गया, ये हमारा कितना हो गया, ये हमारा रूट अंडर टू, ये हमारा रूट टू हो गया। ये 90 डिग्री है, यहाँ पे वन यूनिट, यहाँ पर भी वन यूनिट, ओके। तो ये हमारा कितना था, वन यूनिट, ये भी हमारा वन यूनिट। तो O P, O P two जो है इसकी लंबाई क्या हो गई, रूट टू। तो आप इसको नीचे यहाँ पे ले सकते हैं कुछ इस तरह से, ये यहाँ से ये जो लंबाई है ये हमारा कितना हो गया, रूट टू को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। थोड़ा सा और लेना पड़ेगा, ये देखिए हमारा ये रूट टू को, हम्म, अब ठीक है, यहाँ पे हमारा क्या आ गया, रूट टू आ गया, तो ये रूट टू आ गया। अभी हम यहाँ पे क्या करते हैं ना, फिर से हम 90 डिग्री यहाँ पे कंस्ट्रक्ट कर लेंगे कुछ इस तरह से। इसको हम यहाँ पे रोटेट कर लिए। अब हमको पी टू पे हमको 90 डिग्री कंस्ट्रक्ट करना है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, फिर से यहाँ पे आर्क कट करेंगे। चलिए आर्क कट कर लेते हैं। ये यहाँ से हमने कट किया इस तरह से, इसको थोड़ा और बड़ा करना है। यहाँ से हम फिर करते हैं कट। एक देखिए हमारा पहला कट हो गया, तो ये 60 हो गया। अभी दूसरा कट हुआ तो कितना होगा, 120। फिर ऊपर की ओर कट करेंगे, फिर यहाँ से हम कट लगाएंगे तो हमारा ये कितना हो जाएगा, ये हो गया 90 डिग्री। अभी इसको आगे बढ़ा लेंगे यहाँ से, ये देखिए, ठीक है। तो ये हमारा 90 डिग्री दिखा रहा है, ये कितना हो गया, 90 डिग्री। यहाँ पे एरो साइन ले लेते हैं। अब ये हमारा कितना था यहाँ पे, 1 यूनिट। तो जो हमारा लेंथ था यहाँ से आप देख लीजिए, ये लेंथ हमारा जो था इसी लेंथ को हम वहाँ पे कट करेंगे। ये लेंथ है, इस लेंथ को हम यहाँ पे कट कर लेते हैं कुछ इस तरह पे, ठीक है।
ये हमारा कितना आ गया ना, रूट थ्री आ गया। ओके, तो इसको हम यहाँ पे लिख देते हैं रूट थ्री, राइट। इसका नाम पी टू था, इसका नाम हम क्या देते हैं, पी थ्री दे देते हैं। फिर आगे हम लेंगे तो, तो चलिए हम एक बार और यहाँ पे आगे कंस्ट्रक्ट कर लेते हैं। फिर से हम यहाँ पे 90 डिग्री बनाएंगे और हमको यहाँ पे सेम लेंथ लेना है। ओके, तो 90 डिग्री बनाना बड़ा आसान है। एक बार आप कट लगाए यहाँ पे, फिर से आप इसको कट मार दिए, फिर यहाँ से आपको कट मारना है, ठीक है, ये, और एक बार और कट लगाना है ये, फिर आपको ऊपर लगाना है, फिर यहाँ से आप कट लगाएंगे तो आपका कितना हो गया, ये 90 डिग्री का ये वाला पॉइंट आएगा। इसको आप यहाँ से आप बढ़ा दीजिए आगे की ओर, ठीक है, तो ये आपका हो गया 90 डिग्री, यहाँ पर बन गया 90। इस यहाँ पे आप एरो साइन लेंगे। अब फिर से आपका स्टार्टिंग क्या था, ये, ये था आपका 1 यूनिट, आप यहाँ पे 1 यूनिट को कट करेंगे। तो चलिए इसको हम मेजर कर लेते हैं। हमारा 1 यूनिट यहाँ से हम लोग मेजर करेंगे ये लंबाई, ओके, और इसको हम यहाँ पे कट करेंगे इस जगह पे। ये हमारा कट आ गया है। आ, इसको हम यहाँ पे मिला देते हैं, यहाँ से, यहाँ से मिलाएंगे, ये देखिए, ठीक है, इसको हमने मिला लिया।
इस तरह से हम आगे यहाँ पे बढ़ते जाएंगे तो ये जो हमारा बन रहा है, ये हमारा क्या बन रहा है ना, स्क्वायर रूट स्पाइरल बन रहा है। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, आप इसको बनाएंगे और आपको अच्छा लगेगा बनाने में।